नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है, यदि दोनों संख्याओं में से बारह घटा दिया जाता है तो अनुपात पाँच अनुपात आठ हो जाता है, संख्याएँ ज्ञात करें। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन और जो एज के क्वेश्चन होते हैं, मैं चाहूँगा कि आप हमेशा ऑप्शन से क्वेश्चन को सॉल्व करें, क्योंकि इससे क्या है टाइम भी बचता है और आप गैस आसानी से करके डायरेक्ट आंसर को टिक कर सकते हो, ठीक है ना। अब जैसे अब दिया क्या हुआ है, दो नंबर है, मान लीजिए ए और बी दो नंबर है, उनका रेशियो क्या दिया हुआ है टू एंड थ्री। अब ऑप्शन से कैसे पता चलेगा, अब मान लीजिए ए ऑप्शन सही आंसर है, ठीक है, ए ऑप्शन अगर सही आंसर है तो पहला नंबर सोलह, दूसरा चौबीस, दोनों का रेशियो निकालिए, आठ से डिवाइड करूँगा टू एंड थ्री रेशियो आता है, तो ए ऑप्शन हमारा सही हो सकता है। बी की अगर मैं बात करूं, बी में पैंतीस है, क्या पैंतीस किसी एक नंबर से डिवाइड होने पे टू देगा? नहीं देगा, सत्रह पॉइंट पाँच आएगा। लेकिन इसको मैं जैसे ही तीन से गुना करूंगा, क्योंकि दूसरा नंबर मुझे तीन चाहिए, तो कितना आएगा बावन पॉइंट फाइव, ठीक है ना, इस तरह से नंबर आएगा। तो बी ऑप्शन हमारा गलत हो गया, तो बी ऑप्शन के बारे में हमें सोचना ही नहीं है। सी की मैं अगर मैं बात करता हूँ, छत्तीस पे कैंसिल करूँ तो छत्तीस दूनी बहत्तर, छत्तीस तीन एक सौ आठ, तो सी ऑप्शन ठीक हो सकता है। डी की अगर मैं बात करूँ तो बीस दिया हुआ है, तो दो यहाँ कब आएगा जब मैं इसको दस से भाग करूँगा, तो क्या अड़तालीस को दस से भाग करने पे तीन आता है? नहीं आता, तो डी ऑप्शन भी गलत। अब ए और बी में मैं ऑप्शन लेता हूँ, ए और बी क्या है सोलह और चौबीस है, दो और तीन का रेशियो हमें पता चल गया, इनमें से बारह बारह घटा दीजिए, ठीक है, ये करने की जरूरत नहीं, आप माइंड में कर सकते हो। तो क्या रहेगा चार, और यहाँ से बारह घटाओगे बारह, तो रेशियो क्या रहा एक तीन, ठीक है। अब ये इसके लिए वेरीफाई करने की जरूरत नहीं है, ए ऑप्शन भी गलत, option C is the right answer. Exam में आपको फोर्थ आंसर के लिए वेरीफाई करने की जरूरत नहीं है, लेकिन यहाँ मैं कर देता हूँ। बहत्तर और एक सौ आठ था, बारह बारह घटा दीजिए, ये कितना आया साठ, और यहाँ पे कितना आएगा छियानवे, ठीक है ना। तो बारह से कैंसिल कीजिए, बारह पंजे साठ, बारह अठे छियानवे, तो पाँच एट रेशियो आ गया। तो option C is the right answer.